आज हम बात करने वाले हैं ca new scheme 2023 के बारे में। ये वीडियो की डिमांड एक स्टूडेंट ने मुझे इंस्टाग्राम पे की थी, जिन्होंने मुझे मैसेज किया और उन्होंने अपना डाउट बताया। वो डाउट काफी सारे और भी स्टूडेंट का हो सकता है। इसके साथ साथ वो डाउट के साथ साथ हम क्या क्या चीजें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली बात, ये न्यू स्कीम में क्या क्या चीजें चेंजेस होने वाले हैं, कितने सब्जेक्ट या क्या क्या चीजें चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं, कब से एप्लीकेबल होने वाले हैं और क्या क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, पढ़ाई आपको कैसे करनी है, सबसे मेन चीज यहाँ पे आ जाती है। तो मई वाले स्टूडेंट्स एंड नवंबर वाले स्टूडेंट्स इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको उनका जो मैसेज है वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि उनका डाउट क्या था। इसके साथ साथ अगर आप भी मुझे कोई भी डाउट पूछना चाहते हो और आप चाहते हो कि मैं आपके डाउट के ऊपर, आपको जो भी क्वेश्चन है उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए और आप मुझे मैसेज करिए। मेरे सारे हैंडल्स के लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिए, तो वहां से क्लिक करके आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो और अपना डाउट भी पूछ सकते हो और इसी तरीके से वीडियो के साथ आपको भी सॉल्यूशन मिलेगा। तो सबसे पहले सीधा स्क्रीन से उनका डाउट देख लेते हैं एक बार। तो जैसे मैंने स्क्रीन पे यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट लगा दिया है, उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है, I am in inter CA and appearing for November 23 exam, but I am confused about existing scheme and proposed one. Which one applicable for me and how I get concentrated. तो उनके डाउट के साथ साथ और भी काफी सारी चीजें मैं आपके साथ सॉल्व करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले मई 23 के स्टूडेंट्स के बारे में, ताकि उनके डाउट्स क्लियर हो जाए और वो अपनी पढ़ाई पे फोकस कर सके। तो मई 23 के स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली अगर आप सोच रहे हो कि नवंबर में अगर ये न्यू स्कीम लग जाएगी तो आपके लिए ये करो या मरो वाली सिचुएशन होगी। डेफिनेटली आपको इसी तरीके से सोचना है और इसी हिसाब से आपको पढ़ना है। आपको तो एप्लीकेबल नहीं है, बट आपको इसी तरीके से सोचना है कि नवंबर 23 में एप्लीकेबल होने ही वाला है एंड ये आपका करो या मरो का सिचुएशन है। और इससे आपको डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि काफी सारी चीजें सेम भी आपको देखने को मिलने वाली है, तो आपका लॉस इतना कुछ जाएगा नहीं। बट डेफिनेटली आप इस एग्जाम में अगर क्रैक कर लेते हो तो आपने जितनी पढ़ाई की है उसका आपको रिजल्ट बहुत बेहतरीन मिल सकता है। मई 23 स्टूडेंट्स के लिए अनअकैडमी लेके आया है Battle Ground 2023, जो 22 जनवरी को होने वाला है 2 PM को, जिसमें आपको 70 lakhs तक के स्कॉलरशिप मिलने वाले हैं। इसको आप जरूर से ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने के लिए लिंक मैंने आपको कमेंट बॉक्स में दे दिया, उस पर क्लिक करिए और एनरोल करने के लिए, फ्री में एनरोल करने के लिए यूज करिए मेरा कोड SBCLUB10। इसको एनरोल करिए और आप स्कॉलरशिप जीत सकते हो अपने रैंक के हिसाब से। पूरा मैं आपको यहाँ पे इमेज दिखा देता हूं ताकि आपको पता चले कि कितने रैंक पे कितने कितने स्कॉलरशिप आपको मिलने वाली है। 100% स्कॉलरशिप के साथ आपको 25% की स्कॉलरशिप तक आपको इनाम में आपको मिल सकता है। तो जरूर से इसके लिए जाइए और जरूर से आप इसमें पार्टिसिपेट करिए, बहुत इजी होने वाला है और आप भी इस स्कॉलरशिप को जीत सकते हो।
इसके साथ साथ सीए इंटर के ग्रुप वन के लिए जो भी स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए अनअकैडमी लेके आया है थ्री मंथ्स का सब्सक्रिप्शन एट लोएस्ट कॉस्ट। वो भी इमेज मैंने यहाँ पे आपको लगा दिया है, तो सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिया, उस पर क्लिक करिए और ज्वाइन करिए। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए use my code S B club ten, जिससे आपको इससे भी, इस प्राइस से भी और डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। सो जरूर से जाइए, लिंक मैंने आपको सारी कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। ट्वेंटी सेकेंड को जो मेगा आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है उसे जरूर से अटेंड करिएगा। तो अब बात करते हैं नवंबर 23 के स्टूडेंट्स के बारे में। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि 18 जनवरी या 19 जनवरी को काउंसिल की एक मीटिंग हुई है जिसमें न्यू स्कीम के बारे में काफी सारी चीजें डिस्कस की गई है। उसका आउटपुट, उसमें जो भी चीजें बताई जाती है वो सीधा जैसे ही मेरे पास आता है मैं सब चीजें आपके साथ शेयर करूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। अब बात करते हैं कि पढ़ाई कैसे करनी है और क्या-क्या चीजें मुझे एप्लीकेबल होगी। अभी देखो, अभी कुछ क्लियर नहीं है, बट 99% आपको न्यू सिलेबस मतलब न्यू स्कीम बोल सकते हो वो आपको एप्लीकेबल होगी। एंड अगर न्यू स्कीम एप्लीकेबल होती भी है तो भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि काफी सारा पोर्शन आपको सेम दिखने वाला है। जैसे कि अगर मैं इंटर की ही बात करूं, क्योंकि इंटर का उन्होंने डाउट पूछा है तो मैं इंटर की ही बात कर लेता हूं कि आपको चार-चार सब्जेक्ट की जगह तीन-तीन सब्जेक्ट दिखने वाले हैं। अगर आपने न्यू सिलेबस, न्यू स्कीम के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो मैं पूरी डिटेल्स आपके लिए जरूर से अपलोड करूंगा अगर आप कहोगे तो, ठीक है। तो आप जरूर से कमेंट करके बताना। बट इंटर का मैं अभी के लिए बता देता हूं कि उसमें आपको पता है कि सबसे पहले एडवांस अकाउंट होने वाला है, दूसरा कॉस्ट, कॉर्पोरेट लो होने वाला है और फिर थर्ड होने वाला है कॉस्ट। तो आपको पता ही है कि इतनी चीजें तो रहने वाली है same to same, corporate law पूरा रहने वाला है, तो वहां से आप पढ़ाई करना शुरू कर सकते हो अगर आप ग्रुप वन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। ग्रुप टू में आपको टैक्सेशन देखने को मिलेगा, ऑडिट देखने को मिलेगा। जितनी चीजें आपको लग रहा है कि यार अगर न्यू सिलेबस आता भी है, न्यू स्कीम आती भी है, ठीक है, तो वो चीजें भी सेम रहने वाली है, तो वहां से आप पढ़ाई करना शुरू करिए। अब पढ़ाई कैसे करना चाहिए, क्योंकि आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, कई बार पढ़ाई नहीं हो पाती है, ठीक है, काफी सारे दिमाग में चलती रहती है कि यार न्यू स्कीम आएगी कि नहीं आएगी, वो एप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा। अगर आप फ्रस्ट्रेट हो चुके हो तो उसके लिए मैं टेलीग्राम पे काफी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करता रहता हूँ, उसे ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे भी मैं ट्राई करता हूँ कि मैं थोड़े आप एंजॉय करो ऐसे वीडियोस, शॉर्ट वीडियोस बना के मैं आपके साथ शेयर करूं, ताकि आप एंजॉय करते जाओ देखते देखते और उसकी पढ़ाई भी आप करते जाओ कि हाँ ये ये चीजें मेरे को फॉलो करनी है। अभी के लिए मैं आपको बताऊंगा, आप इजी सब्जेक्ट को उठाइए, जो चीजें कॉमन है पहले उसको देखिए, क्या क्या चीजें कॉमन है, कॉमन वाले चैप्टर सिलेक्ट करिए, उसमें से सबसे इजीएस्ट वन आपको जो लगता है वहां से शुरुआत करिए। कुछ ना करने से बेटर है कि कुछ तो करे, ठीक है। तो अगर आपकी कुछ भी पढ़ाई नहीं हो रही, बेटर चीज है कि वन आवर की पढ़ाई करो, two hours, three hours, four hours, ऐसे गोल रख सकते हो। मॉर्निंग का वन आवर का गोल रखिए, टू आवर्स का गोल रखिए, नून में वन आवर और इवनिंग में वन आवर, इस तरीके से आप थ्री टू फोर आवर्स की पढ़ाई इजीली शुरुआत कर सकते हो। इस तरीके से आप अपनी पढ़ाई को शुरू करिए। बाकी नवंबर 23 के लिए मीटिंग 18 एंड 19 जनवरी को हुआ है। आउटपुट बस आने वाला है, जैसे ही आएगा मैं आपको सबसे पहले अपडेट कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए। एंड अगर आप चाहते हो कि मैं foundation, inter and final detail बताऊं कि क्या-क्या चीजें सेम रहने वाली है ताकि आप पढ़ाई कर सको, तो आप जरूर से मुझे बताइए, तो मैं उसके बारे में भी आपको जरूर से बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें मोस्टली सेम रहने वाली है ताकि आप अपनी नवंबर की पढ़ाई शुरू कर सको। बाकी इंटर के लिए जिनका डाउट था उनके लिए मैंने आपको बता दिया है क्या-क्या चीजें सेम रहने वाली है, ठीक है, और किस तरीके से आपको पढ़ाई करना चाहिए। I hope आपको ये हेल्पफुल हुआ। अगर आप भी मुझे डाउट पूछना चाहते हो तो टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे मेरे साथ ज्वाइन हो जाइए और आप मुझे अपना डाउट पूछिए, मैं इसी तरीके से आपका भी, अ, सॉल्यूशन का वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूंगा। Thank you so much watching this session. जय हिंद। सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को एंड शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो नवंबर या मई में एग्जाम देने वाला है।